हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं flash Memory के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस video में हम जानेंगे कि flash Memory आखिर होती क्या है, flash Memory का कहां पर इस्तेमाल किया जाता है और ये जो flash Memory होती है काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, इन सभी सवालों के जवाब आज की इस video में आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि आखिर ये flash Memory होती क्या है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, flash Memory एक स्टोरेज डिवाइस है। इस स्टोरेज डिवाइस का इस्तेमाल हम अपने कंप्यूटर्स के अंदर करते हैं और हम इसका इस्तेमाल हमारे जो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, जैसे हमारा हमारे जो स्मार्टफोन्स हो गए उनके अंदर करते हैं, हमारे जो डिजिटल कैमरा होते हैं उनके अंदर करते हैं, हमारे वीडियो गेम्स के अंदर करते हैं और भी ऐसे बहुत सारे डिवाइसेस हैं जिनके अंदर हम flash Memory का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो flash Memory है इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि डेटा को आसानी से स्टोर किया जा सके और तेज़ी से स्टोर किया जा सके। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के इस टाइम में आप भी बहुत सारे डेटा को इस्तेमाल करते होंगे अपने मोबाइल फ़ोन्स के अंदर, अपने कंप्यूटर और लैपटॉप्स के अंदर, और उसको स्टोर करके भी रखते होंगे। तो ऐसे में ये जो flash Memory होती है यही काम आती है कि हमारा जो डेटा है उसको आसानी से और बहुत तेज़ी से आप उसके अंदर स्टोर कर सकते हैं, उन फाइल्स को वहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो हमारी flash Memory होती है ये RAM से कम्प्लीटली अलग होती है। जहाँ के हम जानते हैं RAM एक वॉलेटाइल मेमोरी है, यानी कि कह सकते हैं आप एक टेम्परेरी मेमोरी होती है। जब तक आप RAM को पावर सप्लाई करते रहेंगे तब तक आप इसके अंदर डेटा को यूज़ कर पाएंगे, लेकिन जैसे ही पावर का कट ऑफ होता है वहाँ से आपका डेटा गायब हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, ये जो हमारी flash Memory होती है ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। इसके अंदर जो आपका डेटा होता है, आपके पास अगर पावर नहीं है उसके बाद भी आप इसको आसानी से यहाँ पर यूज़ कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि जो ये flash Memory होती है इसका एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताना चाहूँ, एक उदाहरण मैं आपको देना चाहूँ, तो आपके जो pendrives होते हैं उनके अंदर flash Memory का इस्तेमाल किया जाता है। आपके जो memory card या एसडी कार्ड्स होते हैं जिनको आप अपने मोबाइल फ़ोन्स के अंदर यूज़ करते हैं उनके अंदर flash Memory का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं उम्मीद करूंगा आज की इस वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि flash Memory क्या होती है, किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है और कहां पर किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे YouTube channel Deepak TechTimes को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोज़ हैं आप उनको मिस ना करें। तो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।